हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood Education में। आज की क्लास में हम आपको B.Ed 2nd Semester का टॉपिक शैक्षिक तकनीकी अर्थ एवं महत्व के बारे में बताएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आंसर। पहला है, तकनीकी तथा विज्ञान के आविष्कारों तथा नियमों का शिक्षा की प्रक्रिया में प्रयोग शैक्षिक तकनीकी कहलाता है। उसमें बोला गया है जो शैक्षिक तकनीकी है वो तकनीकी तथा विज्ञान के जो आविष्कार है तथा नियमों का शिक्षा की प्रक्रिया में प्रयोग जो है वो शैक्षिक तकनीकी कहलाता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन है एम एस कुलकर्णी का। किसका कथन है? एम एस कुलकर्णी का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षण में तकनीकी का प्रयोग सर्वप्रथम कहाँ हुआ? शिक्षण में तकनीकी का प्रयोग सर्वप्रथम कहाँ हुआ? शिक्षण में तकनीकी का प्रयोग 1926 में अमेरिका में हुआ। कहाँ पे हुआ? 1926 में अमेरिका में हुआ। कौन से विश्वविद्यालय से? ओहियो राज्य विश्वविद्यालय में। कौन से विश्वविद्यालय में? ओहियो राज्य विश्वविद्यालय में। सिडनी प्रेसी ने शिक्षण मशीन के निर्माण द्वारा प्रारंभ किया। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि शिक्षण में तकनीकी का प्रयोग सर्वप्रथम जो हुआ था वो 1926 में अमेरिका में हुआ था। कौन से विश्वविद्यालय में? ओहियो राज्य विश्वविद्यालय में। कौन से विश्वविद्यालय में? ओहियो राज्य विश्वविद्यालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्तव में शैक्षिक तकनीकी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य कब प्रारंभ हुआ? तो वास्तव में शैक्षिक तकनीकी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य जो है वो स्किनर के प्रयोगों द्वारा 1954 में प्रारंभ हुआ। पूछा गया है जो शैक्षिक तकनीकी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य है वो कब प्रारंभ हुआ? तो स्किनर के प्रयोगों के द्वारा 1954 में। कब? 1954 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम भारतीय अभिक्रमित अनुदेशन संगठन कब स्थापित किया गया? भारत में सर्वप्रथम भारतीय अभिक्रमित अनुदेशन संगठन कब स्थापित किया? कब स्थापित किया? 1966। कब? 1966। क्वेश्चन है, शिक्षण के दो प्रमुख तत्व कौन से कौन से हैं? ठीक है, शिक्षण के दो प्रमुख तत्व कौन कौन से हैं? तो पहला है पाठ्य वस्तु, दूसरा क्या है? कक्षागत व्यवहार अथवा संप्रेषण। मतलब पहली तो हमारी पाठ्य वस्तु होनी चाहिए और संप्रेषण मतलब क्या हुआ? बातचीत भी होना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन है, अध्यापक विद्यार्थियों के समक्ष पाठ्य वस्तु को कितने स्तरों में प्रस्तुत कर सकता है? तो अध्यापक जो है वो विद्यार्थियों के समक्ष पाठ्य वस्तुओं को तीन स्तर में प्रस्तुत कर सकता है। वो तीन स्तर कौन-कौन से हैं?
स्मृति स्तर, बोध स्तर और चिंतन स्तर। कौन कौन से स्तर? स्मृति स्तर, बोध स्तर और चिंतन स्तर। क्वेश्चन है, अनुदेशन तकनीकी किसे कहते हैं? तो इस अनुदेशन तकनीकी किसे कहते हैं? पहली बात तो इसे एक और नाम से जानते हैं, निर्देशन तकनीकी। मतलब अनुदेशन तकनीकी को हम निर्देशन तकनीकी के नाम से भी जानते हैं। इसमें छात्र और शिक्षक के बीच क्रिया की आवश्यकता नहीं होती है। तो आप जानते हैं कि अनुदेशन का अर्थ क्या है? तो अनुदेशन का अर्थ है सूचनाएं प्राप्त प्रदान करना। अनुदेशन का अर्थ क्या है? सूचनाएं प्रदान करना। यह मशीन तकनीकी पर आधारित होती है। जैसे क्या हो गया, रेडियो, रेडियो हो गए, टेलीविज़न हो गए और कंप्यूटर हो गए। तो क्या होता है कि अनुदेशन तकनीकी मतलब होता है कि सूचनाएं प्रदान करना, क्योंकि यह मशीनी मशीन तकनीकी पर आधारित होती है, इसलिए इसमें क्या होता है, छात्र और शिक्षक के बीच क्रिया की आवश्यकता नहीं होती है। क्वेश्चन है, प्रणाली उपागम का क्या अर्थ है? तो उपागम वास्तव में गेस्टाल्टवादी मनोविज्ञान के सिद्धांत पर आधारित है। जो उपागम है वो वास्तव में क्या है, किस पर आधारित है? गेस्टाल्टवादी मनोविज्ञान के सिद्धांत पर। इसके अनुसार शैक्षिक प्रणाली को चार प्रमुख तत्वों में विभाजित किया जाता है। कौन कौन से? तो आपसे पूछ लेंगे प्रणाली उपागम के कितने तत्व हैं, तो आपको बताना होगा चार तत्व हैं, उसके नाम पूछेंगे। कौन कौन से नाम है? अदा, प्रक्रिया, प्रदा और पर्यावरण संदर्भ, मतलब input, process, output, environmental context. ठीक है, जैसे आपसे उसमें पूछ लेंगे कि अनुदेशन तकनीकी का अर्थ क्या होता है, तो ये होता है सूचनाएं प्रदान करना, और यह किस पर आधारित होती है? एक मशीन तकनीकी पर आधारित होती है, और इसमें छात्र और शिक्षक के बीच कोई क्रिया की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तकनीकी विज्ञान का कला में प्रयोग होता है, यह कथन किसका है? कि तकनीकी विज्ञान का कला में प्रयोग होता है, यह कथन किसका है? ओ फीश का है। किसका है? ओ फीश का। क्वेश्चन है, central institute of education technology की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1972 से 1973 के दशक में। कब हुई थी? 1972 और 1973 के दशक में हुई थी। क्वेश्चन है, भारत में शिक्षा प्रौद्योगिकी विभाग किसके द्वारा खोला गया? तो जो भारत में शिक्षा प्रौद्योगिकी विभाग है वो किसके द्वारा खोला गया? NCERT। और इसका विस्तार रूप क्या है? राष्ट्रीय शिक्षा अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। क्या है NCERT? तो आपने पता किया जो भारत में शिक्षा प्रौद्योगिकी विभाग है वो किसके द्वारा खोला गया? राष्ट्रीय शिक्षा अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद द्वारा। क्वेश्चन है, ज्ञान के व्यवहार में विनियोग की प्रक्रिया ही शैक्षिक तकनीकी है, यह किसने कहा है? ज्ञान के व्यवहार में विनियोग की प्रक्रिया ही शैक्षिक तकनीकी है, यह किसने कहा है? ई एम ब्रूटर ने। किसने कहा है? ई एम ब्रूटर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा तकनीकी केंद्र सेंट्रल फॉर educational technology किसके अंतर्गत आता है? तो मैंने आपको बताया था कि जो central institute of education technology की स्थापना कब हुई थी? 1972 से 73 के मध्य हुई थी, के दशक के मध्य हुई थी। तो हुआ था क्या कि यह किसके अंतर्गत आता है? तो यह एनसीईआरटी के अंतर्गत आता है। इसका विस्तार रूप क्या है? राष्ट्रीय शिक्षा अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। और जो शिक्षा प्रौद्योगिकी विभाग हुई थी वो भी किसके द्वारा खोला गया था? एनसीईआरटी के द्वारा। क्वेश्चन है, शैक्षिक तकनीकी का प्रथम प्रयोगकर्ता किसे माना जाता है? तो शैक्षिक तकनीकी का प्रथम प्रयोगकर्ता ब्राइमर को माना जाता है। किसको माना जाता है? ब्राइमर को। क्वेश्चन है, शैक्षिक तकनीकी को तीन रूपों में किसने विभाजित किया? शैक्षिक तकनीकी को तीन रूपों में किसने विभाजित किया? लैम्स लैम्सडेन ने। किसने? लैम्सडेन ने। क्वेश्चन है, शैक्षिक तकनीकी का दूसरा नाम क्या है? तो शैक्षिक तकनीकी का दूसरा नाम है कोमल उपागम। क्या है? कोमल उपागम। क्वेश्चन है, शिक्षक तकनीकी के उद्देश्य क्या क्या है? शिक्षक तकनीकी के क्या क्या उद्देश्य हैं? पहला है प्रयोग के पश्चात मूल्यांकन करना, कि पहले प्रयोग होता है उसके बाद क्या होता है, उसका मूल्यांकन किया जाता है। नेक्स्ट है ज्ञान का संचय, प्रचार एवं विकास करना। ज्ञान का क्या करना? संचय भी करना, उसका प्रसार करना, उसका विकास करना। शिक्षक अधिगम की संपूर्ण प्रक्रिया में सुधार करना। तो शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में जो त्रुटियां हो रही हैं उस प्रक्रिया, उस संपूर्ण प्रक्रिया में क्या करना? सुधार करना। क्वेश्चन है, अधिगम के मनोविज्ञान का व्यवहारिक शैक्षिक समस्याओं पर गहन प्रयोग ही शैक्षिक तकनीकी है। डैसिको ने कहा है कि अधिगम के मनोविज्ञान का व्यवहारिक शैक्षिक समस्याओं पर गहन प्रयोग ही, जो गहन प्रयोग है वही शैक्षिक तकनीकी है। तो आपको कोई कीवर्ड पकड़ना होगा इसमें, इसके द्वारा आप क्या हुए, आप आंसर को पता कर सकते हैं। जैसे कि इसमें शैक्षिक तकनीकी की परिभाषा आपने एक और पढ़ी थी और आपने इसमें पढ़ी कि शैक्षिक तकनीकी जो है वो गहन प्रयोग ही क्या है, शैक्षिक तकनीकी है। व्यवहारिक शैक्षिक समस्याओं पर गहन प्रयोग ही शैक्षिक तकनीकी है। तो वो किसने कहा है? डेस्को का कथन है। नेक्स्ट है, भारत के किस दशक के माध्यम में शिक्षा के क्षेत्र में विशेष रूप से प्रयत्न किए गए? तो भारत के किस दशक में प्रयोग किए गए शिक्षा के विशेष रूप में प्रयत्न? 1970 के दशक में। कौन से दशक में? 1970 के दशक में। क्वेश्चन है, शैक्षिक प्रौद्योगिकी को विद्वानों ने कितने भागों में विभाजित किया है? तो शैक्षिक प्रौद्योगिकी को प्रौद्योगिकी को विद्वानों ने चार भागों में विभाजित किया है। क्वेश्चन है, शिक्षक तकनीकी के प्रवर्तक कौन थे? शिक्षण तकनीकी के प्रवर्तक कौन थे? डेवीज थे। कौन थे? डेवीज थे, हर्बर्ट थे, मॉरिसन थे, ब्रूनर थे। तो आपको कुछ नाम याद रखने हैं, जैसे कौन से? मॉरिसन, ब्रूनर और हर्बर्ट, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अर्थ क्या है? तो शिक्षण प्रक्रिया में किसी विशिष्ट उद्देश्य को प्राप्त करने के को ही हम शिक्षण तकनीकी कहते हैं। इनमें क्या होता है कि ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक तीनों पक्षों का इसमें विकास किया जाता है। इसमें छात्र और शिक्षक क्या होते हैं, दोनों ही सक्रिय होते हैं। क्वेश्चन है, अनुदेशन तकनीकी के प्रवर्तक कौन है? तो अनुदेशन तकनीकी के प्रवर्तक मुख्य रूप से आपने पढ़ा होगा कि स्किनर है और उसके साथ में कौन कौन है, आसुबेल भी है। कौन है और है? आसुबेल। अर्थ क्या है? यह मशीनी तकनीकी पर आधारित है। क्या है? मैंने पता, बताया था आपको कि यह मशीनी तकनीकी पर आधारित है। इसमें केवल ज्ञानात्मक पक्ष का विकास होता है। किस पक्ष का विकास होता है? ज्ञानात्मक पक्ष का।
व्यवस्था क्या होती है कि इसमें दृश्य श्रव्य सामग्री तथा अन्य युक्तियाँ की, इसमें दृश्य श्रव्य सामग्री उपयुक्त होती है। कौन सी दृश्य श्रव्य सामग्री? मतलब रेडियो हो गया, टेलीविज़न हो गया, ठीक है, क्योंकि यह अनुदेशन तकनीक पर आधारित है। नेक्स्ट है, व्यवहार तकनीकी के प्रवर्तक कौन है? तो व्यवहार तकनीकी के प्रवर्तक हैं स्किनर और फिलेंडर। कौन कौन है? स्किनर और फिलेंडर। अर्थ क्या है? इसका उपयोग शिक्षण के, शिक्षक के व्यवहार का निरीक्षक, विश्लेषण तथा मूल्यांकन करना होता है। और इसमें भी जो ब्लूम के टेक्सोनॉमी में आपने पढ़े थे तीनों पक्ष, ज्ञानात्मक, क्रियात्मक और भावात्मक, उन तीनों पक्षों पर विशेष बल दिया गया है। और व्यवस्था किससे होती है? व्यवस्था जो होती है वो शिक्षक द्वारा होती है, क्योंकि इसमें शिक्षक के व्यवहार का निरीक्षण, विश्लेषण तथा मूल्यांकन किया जाता है। तो इस तरह से हमारा टॉपिक शैक्षिक तकनीकी का अर्थ एवं महत्व कंप्लीट हुआ। बीएड की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाकर आप देख सकते हैं। बीएड की पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद, मिलती है अपनी नेक्स्ट क्लास में।